नमस्कार किसान दोस्तों, मैं हूँ सतीश कुमार, आपका एस टी आर खेती में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों, आज हम बात करते हैं कि जो सर्दी का मौसम शुरू हो गया और भयानक ठंड पड़ने लगी है, उसके साथ साथ शीतलहर भी चलने लगी है। तो इस दौरान कोहरा और पाला दोनों का हमको आगे असर देखने को मिलेगा। तो क्या कोहरे से नुकसान है, क्या पाले से नुकसान है, क्या इन, और हम कैसे इससे बचाव कर सकते हैं, तो इन सब पर आज हम किसान भाइयों बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कोहरे को लेकर के। तो जैसा कि किसान भाइयों आपको पता है कि कोहरा जो है कभी-कभी पूरे दिन तक पड़ता है और कभी-कभी सुबह-सुबह कोहरा पड़ता है। जैसे इस समय पड़ रहा है तो सुबह-सुबह कोहरा पड़ता है, उसके बाद मौसम साफ हो जाता है और बाद में फिर शाम को कोहरा पड़ने की शुरुआत हो जाती है। तो यदि ऐसी स्थिति बनी रहती है तो दिन में मौसम साफ होता है, जिसके कारण जो है धूप अच्छी निकल आती है और हमारे पौधों को कोई नुकसान नहीं होता है। क्योंकि इस दौरान होता क्या है कि हमारे पौधे जो है आसानी से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पूरी कर लेते हैं और अपना पर्याप्त भोजन बनाते रहते हैं, जिससे कि उनकी वृद्धि और विकास अच्छी तरह से होती रहती है। लेकिन अधिक जब कोहरा पड़ने लगता है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एक दो सप्ताह तक गुजर जाते हैं और हमको धूप देखने को भी नहीं मिलती है। तो इस स्थिति में होता क्या है कि हमारे जो पौधे हैं उनको प्रकाश की आवश्यकता होती है और जब उनको प्रकाश नहीं मिल पाता है यानी धूप नहीं मिल पाती है तो अपना भोजन सही ढंग से नहीं बना पाते हैं और जब अपना भोजन सही ढंग से नहीं बना पाते हैं तो उनकी वृद्धि रुक जाती है और जब वृद्धि रुक जाती है तो वो अच्छी तरह ना तो अपना विकास कर पाते हैं ना तो अच्छी तरह वो फसलें हमारी चल सकती हैं। तो ऐसी स्थिति में जब लगातार छः से सात दिन तक पाला पड़ता रहता है तो हमारी फसलें ख़राब होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। अपनी फसल को बचा सकते हैं उसके बारे में तो कोई विशेष ज़्यादा नहीं किया जा सकता, बस इतना है कि हम सिंचाई कर दें और सिंचाई करके जो है थोड़ी बहुत हम राहत पा सकते हैं। लेकिन यदि पाले की बात की जाए तो किसान भाइयों, पाला जो है अधिक ठंड होने पर यानी जब जीरो डिग्री तक तापमान पहुंच जाता है तो उस स्थिति में पाला पड़ता है और पाला रात में पड़ता है और कभी-कभी इतना भयानक पाला पड़ता है कि हमारे फसल पर बहुत मोटी सी पाले की परत हमको देखने को मिल जाती है। लेकिन कभी-कभी हल्का पाला पड़ता है, जैसा कि इस समय पड़ रहा है और इस समय जब हम देखते हैं तो ऊपर जो है एक पतली सी लेयर बर्फ़ की हमको पाले की जमी पौधों पर मिल जाती है। तो किसान भाइयों बात करें कि पाले से नुकसान क्या है, तो वैसे कुछ फसलों में तो कोई विशेष इसका प्रभाव नहीं पड़ता है और कुछ फसलें जो हैं उन पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है, जैसे राई, सरसों और आलू, टमाटर। इन फसलों की बात की जाए तो सब्जियों वाली फसलें जो हैं इनमें जो है पाले का काफ़ी असर होता है। यदि पाला पड़ता है तो ऊपर पत्तियों पर पाला जम जाता है और किसान भाइयों जो फूल होते हैं वो फूल अच्छी तरह विकास नहीं कर पाते हैं, यानी फसल हमारी अच्छी तरह नहीं बढ़ पाती है, फसल अच्छी तरह नहीं तैयार हो पाती है और काफ़ी प्रभावित होती है। फलों की बात की जाए, जैसे टमाटर की बात की जाए तो टमाटर पर छोटे-छोटे धब्बे पड़ जाते हैं और हमारी जो है टमाटर की फसल बर्बाद हो जाती है। आलू की बात कर लेते हैं तो आलू का पाले पर काफ़ी ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है, जिससे कि झुलसा रोग लगने की संभावनाएँ काफ़ी बढ़ जाती हैं और काफ़ी हमारी फसल को पाले से नुकसान भी होता है। राई सरसों में भी फलियाँ सही ढंग से नहीं बन पाती हैं, फूल गिरने लगते हैं और जो है सही ढंग से हमारी फसल तैयार नहीं हो पाती, जिससे पैदावार पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। तो किसान भाइयों, यदि पाले से बचाव की बात की जाए तो इस पर हमने एक वीडियो पहले बना रखा है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर हम बताना चाहेंगे, यदि हमको पाले का असर दिखाई पड़ रहा है तो रात में हम धुआँ कर सकते हैं। कि पाले का असर कब होता है, लगातार तो पाला नहीं पड़ता है, लेकिन कभी-कभी पाला जब ज़्यादा पड़ता है तो हमारी फसल को नुकसान होता है। तो हम कैसे पहचानेंगे कि आज ज़्यादा पाला पड़ने वाला है या नहीं पड़ने वाला है, तो पहले इसके बारे में किसान भाइयों हम बता देते हैं। तो दिन में ठंडी हवाएं चल रही हैं तो रात में पाला पड़ने की संभावना बढ़ जाती है और दोपहर में यदि तेज़ हवा और ठंडी हवा चल रही है तो काफ़ी पाला पड़ने की संभावनाएँ अधिक हो जाती हैं। तो उस दिन हमको रात में लगभग 12 से 1 बजे के बीच में खेत में चारों तरफ धुआं कर देना चाहिए और यदि हम धुआं कर देते हैं तो आधे डिग्री से और ढाई डिग्री तक तापमान बढ़ाया जा सकता है और इस प्रकार से हम अपनी फसल को पाले से बचाव कर सकते हैं। दूसरा उपाय जो है, यदि हम सिंचाई कर देते हैं तब भी आधा डिग्री से और ढाई डिग्री तक तापमान बढ़ाया जा सकता है और उस प्रकार से हम पाले से अपनी फसल को बचाव कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यदि हम किसान भाइयों अपने फसल में ध्यान देते हैं तो पाले से बचाव कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यदि आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और पास में बने बेल आइकन को भी दबा देना। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय किसान, धन्यवाद।